Hi friends, welcome back to UDCRA football prediction. आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है la liga का अगला match between Real Madrid and Espanyol. इस मैच की बात की जाए तो ये मैच खेला जाएगा रियल मैड्रिड के होम ग्राउंड सैंटियागो बर्नाब्यू पे। स्टैंडिंग्स पे अगर हम नज़र डालें तो आप देख सकते हैं रियल मैड्रिड सेकंड पोजीशन पे हैं और 53 पॉइंट्स पर, बार्सिलोना से 9 पॉइंट पीछे। और एस्पेनियोल की बात करें तो वो थर्टीन्थ पोजीशन पे हैं, 24 में उन्होंने सिर्फ 27 पॉइंट ही अभी तक अर्न किए हैं। तो क्लियरली डिफरेंस है दोनों टीम्स की क्वालिटी में और क्लियर फेवरेट्स इस मैच में रियल मैड्रिड रहने वाले हैं। 24 मैच में 47 गोल्स मारे हैं रियल मैड्रिड ने और अगर होम फॉर्म देखा जाए तो रियल मैड्रिड का सेकंड बेस्ट है, एक भी मैच नहीं हारे हैं अपने घर पे और 11 मैचेस में 23 गोल मारे हैं और सिर्फ 8 गोल कंसीड किए हैं। वहीं एस्पेनियोल का अगर हम अवे फॉर्म की बात करें तो उतना भी ख़राब नहीं है, 12 मैचेस में 14 गोल मारे हैं और 16 गोल कंसीड किए हैं। But I think team like Real Madrid Espanyol को हरा देगा और क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि अब लीग की ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं लास्ट हाफ शुरू हो गया है, तो every win is important for Real Madrid अगर उन्हें बार्सिलोना को चेक में रखना है। तो इस मैच में क्लियर फेवरेट्स रहने वाले हैं रियल मैड्रिड। लाइनअप्स देख लेते हैं दोनों टीम्स का। सबसे पहले बात कर लेते हैं इंजरी न्यूज़ की। तो रियल मैड्रिड की तरफ से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आउट हैं। जो इनके मेन स्ट्राइकर हैं, नंबर वन पेनल्टी टेकर हैं करीम बेंजेमा, वो आज स्टार्ट नहीं करेंगे। वहीं डेविड अलाबा भी आउट है, इनको इंजरी हुई काफ़ी टाइम भी हो गया है। तो फरलॉन मेंडी भी आउट हैं, वो भी स्टार्ट नहीं करेंगे आज के मैच में। वहीं एस्पेनियोल की बात करें तो इनकी भी इंजरी लिस्ट कोई छोटी नहीं है, बट मैक्सिमम इनमें डाउटफुल है। मे बी ये हाफ टाइम पे आ सकते हैं, may be as a substitute आ सकते हैं, ठीक है। तो भी ओलिवियन के बारे, डी गोमेज, गोरी, ये चारों डाउटफुल हैं, ठीक है। कुछ ना कुछ पार्ट निभा सकते हैं मैच के अंदर, बट not sure कि स्टार्ट करेंगे। ए पेड्रोसा आउट हैं, इनका श्योर है कि ये स्टार्ट नहीं करेंगे आज के मैच में। तो आइए एक बार लाइनअप्स देख लेते हैं। पहले बात कर लेते हैं रियल मैड्रिड की होम Team. तो आप जैसा देख सकते हैं स्क्रीन पर, स्ट्राइकर आज खेलेंगे रॉड्रिगो 21 नंबर, लेफ्ट विंग पे रहेंगे as always Vinicius Junior, right पे रहेंगे फेडरिको वेलवार्डे और सेंट्रल मिडफील्ड में होंगे ऑरेलियन टुचामेनी। लेफ्ट विंग पे रहेंगे टोनी क्रूज और राइट मिडफील्ड में रहेंगे लूका मॉडरिच। डिफेंस की बात की जाए तो लेफ्ट बैक में कामाविंगा को स्टार्ट करना पड़ेगा एलाबा की गैर हाजिरी में, और दो सेंटर बैक रहेंगे Antonio Rudiger and Eder Militao और राइट बैक पे रहेंगे डैनियल कार्वाहाल। गोलकीपर टीबो कोर्टुआ ही रहेंगे। अब यहाँ से हमें सात प्लेयर पिक करने हैं because Real Madrid favourite है। और एस्पेनियोल का मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एस्पेनियोल बहुत ज़्यादा गोल कंसीड नहीं करती है Team, ठीक है। मैक्सिमम एक गोल कंसीड करती है, दो गोल कंसीड कर देगी, ठीक है।
तो डिफेंस इनका ओके है, इतना भी ख़राब नहीं है। तो I think score line आपको टू नील या मे बी वन नील भी देखने को मिल सकती है फाइनल। तो हम अभी के लिए टू नील स्कोर लाइन मान के चलेंगे और उस हिसाब से अपनी Team बनाएंगे, ठीक है। तो डिफेंस की बात की जाए तो तीन डिफेंडर्स को आपको, तीन ही डिफेंडर आपको मिलेंगे because कामाविंगा मिडफील्ड में दिखाए गए होंगे। तो तीनों डिफेंडर्स को आपको पिक करना है, Carvajal, Eder Militao, Antonio Rudiger, ठीक है। इन तीनों में से हमें एक को भी नहीं छोड़ना है, तीनों इंपॉर्टेंट हैं। रूडिगर जैसा कि आप जानते हैं गोल थ्रेट है, हेडर से हर मैच में एक ना एक शॉट लेते ही हैं, तो इनके गोल आने का चांस हमेशा रहता है। एडर मिलिटाओ भी गोल थ्रेट है और ये बंदा टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स भी बहुत अच्छे देता है, ठीक है। और मैक्सिमम पोजीशन रियल मैड्रिड के पास रहेगा तो पासेस के पॉइंट्स भी अच्छे खासे आएंगे सेंटर बैक्स के, ठीक है। Daniel Carvajal again assist potential high है, चांसेस क्रिएट करेंगे, क्रॉसेस करेंगे राइट विंग से, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। देन आते हैं मिडफील्ड में। मिडफील्ड में अगर बात की जाए तो देखिए लूका मॉड्रिच को आप नहीं ड्रॉप कर सकते क्योंकि मुझे ऐसा लगता है बेंजेमा की गैर हाजिरी में फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर यही रहने वाले हैं, ठीक है। तो इनको ड्रॉप करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है और चांसेस क्रिएट करते हैं, असिस्ट पोटेंशियल है, सरप्राइज गोल स्कोरर भी हो सकते हैं, ठीक है। देन आपको दिख रहे हैं टोनी क्रूज, ठीक है। तो टोनी क्रूज और रॉड्रिगो में से आपको एक को पिक करना पड़ेगा, ठीक है। या तो आप टोनी क्रूज को पिक कर सकते हैं क्योंकि देखिए हम सात ही प्लेयर पिक कर सकते हैं, हम सात से ज़्यादा तो पिक कर नहीं सकते, तो ऑब्वियसली हमें किसी ना किसी को तो छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। टोनी क्रूज और रॉड्रिगो, ये आपकी चॉइस होगी, आपको इन दोनों में से किसे पिक करना है। रॉड्रिगो डायरेक्ट गोल थ्रेट है, गोल के सामने रहेंगे, स्ट्राइकर रहेंगे, सब इन्हीं को क्रॉसेस करेंगे, मैक्सिमम चांसेस इन्हीं के लिए बनाई जाएंगी, तो डायरेक्ट गोल थ्रेट है। टोनी क्रूज देखिए अगर गोल नहीं मारते दोनों प्लेयर्स तो ऑब्वियसली टोनी क्रूज आपको ज़्यादा पॉइंट्स देके जाएंगे बिकॉज ये tackle, interception, passes, chance creation, corners लेते हैं, फ्री किक्स लेते हैं, तो प्लेयर तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बट मेरे को रॉड्रिगो इस मैच में थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहे हैं, ठीक है। तो वेलवर्डे देखिए बिल्कुल मत ड्रॉप करिएगा, गोल थ्रेट है, ठीक है। और अगर गोल मारता है तो सीधे छप्पन पॉइंट देता है और नहीं होगा आपकी Team में तो आप सीधे मैच हारेंगे, ठीक है। तो वेलवर्डे को मत ड्रॉप करिएगा। Same for Vinicius juniors junior, इन्हें कोई ड्रॉप नहीं करेगा। इनफैक्ट मैक्सिमम टीम्स में आपको एक कैप्टन मिलेंगे आज के मैच में, ठीक है। और सेफ चॉइस है कैप्टनसी की है। तो जो मैं अभी के लिए सात प्लेयर पिक कर रहा हूँ फ्रॉम रियल मैड्रिड वो है विनीशियस जूनियर, एक सेकेंड दोस्तों बताता हूँ मैं, Vinicius Junior, Rodrygo, Valverde, Luka Modric और ये तीन डिफेंडर, ठीक है। तो ये सात प्लेयर मेरी Team में अभी के लिए हैं। हो सकता है मैं रॉड्रिगो को ड्रॉप करके टोनी क्रूज को अपनी Team में लूँ, बट अभी के लिए मैं इन्हीं सात को पिक कर रहा हूँ, ठीक है। मुझे ये सात काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। और अब बात कर लेते हैं एस्पेनियोल की।
तो फ्रेंड्स, जो प्लेयर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं एस्पेनियोल से वो हैं फर्स्ट इनका गोलकीपर। इसको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करिएगा क्योंकि रियाल मैड्रिड अपने होम पे अच्छा खासा अटैक करेगा और पचेचो को अच्छे खासे चांसेस मिलेंगे सेव करने के। तो फर्स्ट चॉइस होगा मेरा इनका गोलकीपर। अगर कोई एक डिफेंडर आपको पिक करना है तो आप ब्रायन ओलिवियन को पिक कर सकते हैं। इसका टैकल इंटरसेप्शन का नंबर अच्छा है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तेईस के तेईस मैच स्टार्ट किए हैं, एक गोल मारा है, पाँच असिस्ट हैं, चांसेस भी क्रिएट कर रहा है और इंटरसेप्शन टैकल भी अच्छा है। तो अच्छा चॉइस है अगर एक डिफेंडर हमें पिक करना हो तो, ठीक है। सर्जी गोमेज़ की बात करें तो ये सेंटर बैक है, पासेस के पॉइंट देगा, बट क्योंकि इस मैच में रियाल मैड्रिड मैक्सिमम पोजीशन रखने वाला है तो वो पॉइंट्स ज़्यादा नहीं आने वाले, ठीक है। एज सच गोल थ्रेट नहीं है। अब हेडर से सेंटर बैक गोल मार दे तो वो बात अलग है, वो तो कोई भी सेंटर बैक मार सकता है, ठीक है। मॉन्टेस की बात की जाए, सात में से छः मैच ही स्टार्ट किए हैं, इंटरसेप्शन टैकल ओके ओके है, कुछ खास नहीं है। ऑस्कर गिल को आप ड्रॉप कर सकते हैं, इसका टैकल इंटरसेप्शन का पॉइंट कुछ खास नहीं है, ठीक है, और I think इसको आप ड्रॉप कर सकते हैं ईजिली। तो यहाँ से अगर एक प्लेयर पिक करना है तो आप ब्रायन ओलिवियन को पिक कर सकते हैं फ्रॉम डिफेंस ऑफ एस्पेनियोल, ठीक है। नेक्स्ट बात की जाए मिडफील्ड में तो सर्जी डार्डर को बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है, सारे सेट पीसेस यही लेगा, ठीक है, कॉर्नर्स ये लेगा, फ्री किक्स ये लेगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है और अच्छी फॉर्म में भी है। मैं आपको दिखा देता हूँ, लास्ट के पाँच मैचेस में ये दो गोल और एक असिस्ट करके आ रहा है, तो अच्छा फॉर्म है, ठीक है। डेनिस सुआरेज को आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है, इसका एज सच कोई अच्छा नंबर नहीं है किसी भी चीज़ का, टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स आपको दे सकता है, बट I don't know कितने मिनट्स इसे दिए जाएंगे। विनीशियस सूजा की बात की जाए दोस्तों तो इसका टैकल इंटरसेप्शन का नंबर काफ़ी अच्छा है, टैकल इंटरसेप्शन के बढ़िया पॉइंट्स देके जाएगा, जहाँ तक है नाइन्टी मिनट्स खेलेगा, तो I think he is an important pick. इनको भी, इसको आप मत ड्रॉप करिएगा, इसको ज़रूर लेके चलिएगा अपनी Team में, ठीक है। तो तीन प्लेयर हमारे हो चुके हैं, एक प्लेयर हमें और पिक करना है, सॉरी हमारे चार प्लेयर एक्चुअली हो चुके हैं, ठीक है। अब देखिए मैं आपको बताऊं, दो इनके स्ट्राइकर हैं जो अच्छे हैं, Martin Braithwaite and Joselu. Martin Braithwaite ने आठ गोल मारे हैं इस सीज़न और जोसेलू ग्यारह गोल मार चुका है, ठीक है। तो जोसेलू तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है इस Team का, ठीक है। तो अगर आपको जोसेलू को पिक करना है तो आपको या तो ब्रायन ओलिवियन को ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है, बट ये आप तभी करिएगा जब आप श्योर हों कि एस्पेनियोल एक आध गोल मार देगा, जिसके चांसेस हाई हैं, ठीक है। तो I think मेरा भी चॉइस यही रहेगा कि मैं ओलिवियन को ड्रॉप करूं और जोसेलू को पिक करूं, because he is in good form और ये गोल असिस्ट कर सकता है, ठीक है। आप ब्रैथवेट को भी पिक कर सकते हैं, he is also a good choice. और रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो लास्ट के पाँच मैचेस में चार गोल मारे हैं, तो फॉर्म तो अच्छा है। और पहले ये I think Barcelona का प्लेयर था, ठीक है, तो प्लेयर काफ़ी अच्छा है, इसको भी आप पिक कर सकते हैं। तो जोसेलू या ब्रैथवेट, ये आपकी चॉइस होगी, ठीक है। तो आइए एक बार अपनी Team का सिलेक्शन कर लेते हैं हम, क्या रहने वाला है। तो खोलते हैं Team.
सबसे पहले जाते हैं गोलकीपर में, तो गोलकीपर में हम पचेको को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। डिफेंस की बात की जाए तो मिलिटाओ, रूडिगर एंड कार्वाहाल हमारी Team में रहेंगे। और मिडफील्ड में अगर हम आएँ तो वेलवर्डे, डार्डर एंड मॉड्रिच, मैंने आपको बताया था फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर होंगे, एंड सूजा, ठीक है। टैकल इंटरसेप्शन पासेस के पॉइंट देखे जाएगा सूजा अच्छे। और स्ट्राइकर सेक्शन में हम पिक करने वाले हैं Vinicius Junior, Rodrygo and Braithwaite या जोसेलू में से किसी एक को, ठीक है। देखिए ब्रैथवेट डायरेक्ट गोल थ्रेट है, ठीक है, ये सीधे गोल के सामने रहेगा। जोसेलू मोस्ट प्रोबेबली गोल बनाने वाला है, ठीक है। तो मैं ब्रैथवेट को पिक कर रहा हूँ because अगर गोल मारेगा तो ज़्यादा चांसेस ब्रैथवेट के ही हैं, ठीक है। तो मेरी Team कुछ इस तरीके से दिख रही है अभी के लिए। बाकी जो भी चेंजेस होते हैं उसके अकॉर्डिंग हम भी अपनी Team में चेंजेस करेंगे after the lineups are out. अभी हमारी Team यही है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए दोस्तों तो एक बार ज़रा देख लेते हैं कौन किसके सामने आने वाला है। देखिए ऑस्कर गिल के सामने होगा विनीशियस जूनियर, और ऑस्कर गिल एंड मॉन्टेस दोनों कुछ बहुत खास डिफेंडर हैं नहीं, तो मैं कैप्टन जूनियर को बनाने वाला हूँ इस मैच में, और वाइस कैप्टन रहेगा मेरा रॉड्रिगो, ठीक है। और मेरी Team कुछ इस तरीके से रहेगी। बाकी जैसा मैंने आपको बोला लाइनअप्स में जो भी चेंजेस होंगे उसके अकॉर्डिंग हम भी चेंजेस करेंगे, और उसकी अपडेट आपको सिर्फ टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो उस लिंक के थ्रू ही जुड़ें, डायरेक्ट सर्च करके ना जुड़ें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।